क्लास नाइंत के सोशल स्टडीज की कॉंपिटेंसी एनस्मेंट प्लान की भीकली प्रैक्टिस शीट नंबर सेवन तो वीडियो स्टाइब करते हैं बट उससे पहले अगर चैनल पे नहीं आए है तो चैनल को फटाफर से सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यहां पर इस तरीके का सबसे पहला क्वेस्टिन जो हम से पूछा गया है वह जैनरली वी सी था मैट्स अन सेक्स सेक्स होता है बोरी ठीक है और यूसे इन हासवोल्ड रिलीजियस एड़ एडुकेशियल इंस्टिशन तो इसका इसके लावा अगरे इजुकेशन इंस्टिशन में भी किया जाता है इस आइटम से एस्टेटेटेड विछ ऑफ फॉलोईंग इंडस्टि तो कुछ इस इंडस्टिश से बिलाउं करता है जूट इंडस्ट्री से ठीक है जो की है पटसन उद्योग सेकेंड और टू है बफोर बिप्रिश्मेंट ऑफ बिटिश रूल इंडिया प्लाइं इंडि तो उससे पहले जो सणर थे लोहार थे बुनकर थे रहा होगा तो स्मॉल इंडस्ट्री जो है बिटिश रूल के टाइम में जो है वो गायब होने लगा विच आपि दर रीजन और डिक्लाइं ऑफ इस्मॉल इंडस्ट्री तो इन में से कौन सा कारण जाब नहीं रहा होगा तो इंक्रीज इंडिमांड फर कॉमडेटिटीस प्रोडूस बाइच्छ इंड़स्री इसके डिमांड बढ़ गई होगी। तो यह कारण इसका नहीं रहा होगा है ना जाने की फॉर्थ ऑप्शन करेक्ट है नई पीडी दे लोग का वल्लो लगू उद्योग वल्लो तयार वस्तुवां दी मांग वदेरे करना इसके बाद question number third है which of the following statement is correct इसक्रेटमेंट करेक्ट है कि 19th century के खतम होने तक और 20 सदी के शुरुवात होने तक जो है वह काफी सारी इंडिया में स्टेटमेंट फोर जो है वह कहता है कि as a result of growth of modern इंडस्ट्रियल तो modern इंडस्ट्रियल के ग्रोथ कि वज़े से दो classes है वह जन्में capitalist और capitalist और वर्कर ठीक है और उन्होंने एक सोसाइटी जो है वह बनाई तो सारे ही ऑप्शन जो है वह करेक्ट है इसके बाद जो है यानिकि सारे कथन सही है question number fourth है historical facts को analyze करना है और matching करना है cotton textile industry जो है वह 1853 में इस्टैब्लिश होए ती सी से connect हो जाएगा फिर second पहला जो टी गार्डन है वह 1852 में बना था ठीक है तो ए आजाएगा यहां पर फर्स्ट कॉफी गार्डन जो है 1840 में बनाता तो यह बी से connect हो जाएगा ठीक है यानि फर्स्ट का सी सेकेंड का ए थर्ड का बी सेकेंड एक स्ट्रेंट के लिए second option जो है वह करेकते है question 5 है बाइद एंड आटीन सेंचुरी इंडिगो प्लांटेशन अंडर इंडिगो इंडिगो इंडिश्ट्री फर्स स्टाटे इन टू स्टेट्स तो इंडिगो इंडिगो इंडिश्ट्री जो है वह 18th century के एंड तक कॉन से त स्टाट किया गया था तो बिहार एंड बेंगॉल ठीक है बिहार अते बंगाल ठीक है इसके बाद नेक्स्ट प्वेस्ट्ट्री तो जिस स्कूल पर गुर्दीप पढ़ता है ज्यादतर जो स्टूडेंट है वह रिश फामिली से बिलॉंग करते है लेकिन गुर्दीप पू और किस राइट का किस अधिकार का जरे वह रहा है राइट टू एक्वैलिटी यानि कि समांता दा अधिकार इसके बाद नमबर सेवट है आश है जो है वह स्विपर है घर मेरे साव सफ़ाई का काम करती है ठीक है अपना जो है वह ओरनिंग करने के लिए और गुलिंग से ल जाइन में जो है बहुत और जो भारत है उसके अंदर जो बोट देने का अधिकार है वो बिना किसी वेदभाव कि अमीर गड़ीब का कोई ब्यदभाव जब नहीं होता है सब को ही दिने का अधिकार है तो अब जाते हैं äनोments के लिप है तो दो तरिके के हैड होते है एक नॉमीनल होता है और अजुसरा है यहां पर भी कत्हने दो सही हन् ये इसका answer है अगला question है my name is Satnam Singh, मेरा नाम सतनाम सिंग है, मेरी उमर 25 साल की है, मेरे पास voter card है, लेकिन मैं विलेज से city में shift हो गया, जिसकी वज़े से जो है वो मैं अपना vote जाब ट्रांसफर करवाना चाहता हूँ, तो मुझे किन से contact करना पड़ेगा, तो answer है BLO, चीक है, BLO से इसे contact करना पड़ेगा, अगला question है, टीवी चैनल में survey हो आठीक है, जिसमें कि Indian democracy का success है, उसको लेकर survey किया गया, 50% लोग मानते है कि जो democracy है, Indian democracy वो बहुत जादा successful है, 20% लोग मानते है कि कुछ हग तक successful है, जब कि 20% लोग भी है, जो कहते हैं कि बिल्कुल successful नहीं है, औ 10% लोगों का कोई भी opinion नहीं है, तो इसमें से स्टेट्मेंट जो है, इस रिगार्डिंग करेक्ट होगा कि जादातर लोगों का जो है, positive point of view है, democracy को लेकर, democracy की success को लेकर, ठीक है, तो second option जो है, वो correct है, इसके बाद यानि कि जादातर नागरिक लोगतंतर की सफलता वारे सक करता है, यह responsibility जो है, वो election commission की होती है, ठीक है, जो कि independent body है, तो election commission of India का main role क्या है, primary role क्या है, यह free and fair election करवाना, ठीक है, यानि कि स्वतनत्रते निर्पक्ख चोन करान, तो यह जो third option है, वो correct है, ठीक है, इसके बाद, जो है, वो एक independent candidate की तरह election जो है, वो लड़ना चाहते है, उन्होंने public meeting organize करी, ठीक है, इसके लावा election manifesto, जो है, उसमें अपने policies लिखी, और posters जो है, उसको paste करवाया, ठीक है, तो इस process को क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है, election campaigning, ठीक है, जो second option जो है, वो correct है, election campaigning, Next question है, Each country has its own procedure of election, हर country का procedure जो है, election का वो अपना अलग होता है, इंडिया में भी election electoral process जो है, उसको काफी सारे stages से होकर गुजरना पड़ता है, यह आपको four steps दिये गई है, इन्हें correct order में place करना है, ठीक है, तो यहाँ पर जो correct order होगा, वो क्या होगा, सबसे पहले date of election जो है, व होगा, ठीक है, यह number two हो जाएगा, इसके बाद, जो है, combination form वगएरा जो है, यह भरा जाएगा, ठीक है, और फिर election symbol जो है, वो allocate होगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो है, यह हमारे पास fourth हो जाएगा, ठीक है, तो इस recording जो दिखो, सबसे पहले second जो है, पहले option पर आएगा, फिर जो है, fourth वाला, जो है, वो second number पे आगया, फिर हमारे पास, जो है, जो third point है, वो third number पे है, और जो first point है, वो fourth number पे है, ठीक है, तो first option जो है, वो correct है, इसके बाद, बच्चो, question number 14 है, राम सिंग जो है, वो लोकसभा का election लड़ना चाहता है, और इसके लिए उसे एक officer ने form भरन को कहा है, ठीक है, फॉर्म को फिल करके, राम सिंग जो है, वो फॉर्म भापिस करने जाता है, can you tell what that officer is called as, तो यह कौन से officer ते जिनसको जो है, राम सिंग ने जो है, वो फॉर्म रिटर्न किया था, तो यह थे रिटर्निंग ऑफिसर, ठीक है, रिटर्निंग अफसर, अगला अच्छो, यह वीडियो हो जाती है, यहीं पर खत्म, इनकेस आपको कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट सेक्षिन में क्वेस्टिन कीजिए, आपको रिप्लाइ करने की, पूरी कोशिश करूंगी, थाइंक्यू, वेरी मच, और आल बेस्ट वर यूर टेस्ट, बाबाए